एक समय ऐसा था जब मैं अंग्रेजी में बात करने से बहुत ज्यादा डरता था। राहुल, तू कभी अंग्रेजी में बात कर ही नहीं सकता, तेरे लिए ऐसा कभी हो ही नहीं पाएगा कि तू कॉन्फिडेंटली अंग्रेजी में बात करेगा। जो आपका मन है, जो आपका दिमाग है, वो आपको रोकता है। कैसे करोगे, कैसे कर पाओगे? आपको एक बात समझना बहुत जरूरी है, किसी भी समस्या को हटाने के लिए उसका वाई समझना बहुत जरूरी है। लेकिन हमको यह पता था कि अगर आज मजाक बनाने की वजह से हम रुक गए तो हम जिंदगी में रुक जाएंगे। Thank you so much. आज हम बात करते हैं दो लोगों की। पहला इंसान तो वो जिसके पास ज्ञान का भंडार है, 90% नॉलेज है, बहुत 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 ज्यादा नॉलेज है। लेकिन जब बात करने का टाइम आता है तो एकदम से उसकी हवाई संट हो जाती है, वो बिल्कुल बात ही नहीं कर पाता। कोई भी अगर अंग्रेजी में बात करता है तो उसको एकदम से डर लगने लग जाता है। और यहीं पे एक दूसरा इंसान है जिसकी नॉलेज बेस तो पैंसठ से सत्तर परसेंट है, लेकिन जब वो बात करता है तो एकदम फर्राटेदार अंग्रेजी में बात करता है, लोग एकदम मंत्रमुग्ध हो जाते हैं और उसकी बातें बिल्कुल ध्यान से सुनना चाहते हैं। और यही कारण है कि उसके पास बहुत सारा नाम, बहुत सारा पैसा और बहुत सारी शोहरत भी है। आज समझते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है, इतना बड़ा अंतर क्यों है पहले इंसान में और दूसरे इंसान में। मेरा नाम है rahul bhatnagar और पिछले 12 सालों से मैं एक प्रोफेशनल स्पीकर हूं और एक एंटरप्रेन्योर हूं। अब बहुत सारे लोग मुझे देख के ये बोलते हैं कि राहुल यार, आपके संग तो English नेचुरली आती है, आप तो कभी भी अंग्रेजी में बात कर सकते हो, बहुत आसानी से बातें कर लेते हो। पर लोगों को यह नहीं समझ में आता कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक समय ऐसा था जब मैं अंग्रेजी में बात करने से बहुत ज्यादा डरता था। लेके चलता हूं आपको कि आखिर ऐसा क्यों था और कैसे ये सब बदलाव आए। मैं एक मिडिल क्लास फैमिली में रहने वाला बच्चा था। जब मेरा एडमिशन हुआ एक English पब्लिक स्कूल में, जैसे ही मैं उस स्कूल में गया, मैंने बाकी बच्चों को देखा एकदम अंग्रेजी में बात करते हुए। वो एक दूसरे से भी अंग्रेजी में बात करते थे, टीचर से भी अंग्रेजी में बात करते थे। और मैं ये सोचता था, यार क्या मैं कभी ऐसे बात कर पाऊंगा? आप खुद सोचो, जब आपके परिवार में कभी बात ही नहीं हो रही अंग्रेजी में, तो आप कैसे English में बात कर पाओगे? वो चीज़ नेचुरली तो कभी आती ही नहीं थी। और यही चीज़ थी जो कि मेरे दादाजी भी समझते थे। I was very very close to my grandfather, I am still am. वो क्या करते थे बचपन में, वो English में मुझे सेंटेंसेस लिख के देते थे जिसका मैं हिंदी में अनुवाद करता था, और हिंदी में सेंटेंसेस देते थे जिसका मैं रोज अंग्रेजी में अनुवाद करता था। उससे एक फायदा तो हुआ, वो ये कि मेरी राइटिंग स्किल्स तो बहुत अच्छी होती चली गई। लेकिन वो जो दौर था उसमें सोशल मीडिया नहीं थी, तो मैं Video तो नहीं बना सकता था, Practice भी नहीं कर पाता था कि कैसे मैं अपनी अंग्रेजी को इंप्रूव करूं। समय बढ़ता गया, मैं थोड़ा आगे चलता चला गया, फिर मैं मेरे स्कूल में गया। अभी मैं क्लास 12वीं में हूं और मेरे क्लास टीचर ने मुझे सेलेक्ट करा, राहुल तुम जाके हमारे स्कूल को रिप्रेजेंट करोगे क्लस्टर लेवल में। मुझे लगा हाँ यार ये मौका है, करके दिखाऊंगा। लेकिन जब आप सोचते हो करके दिखाने के बारे में और जब आपको बोला जाता है कि पूरी स्पीच आपको English में देनी है, तो वैसे ही आपका कॉन्फिडेंस कम हो जाता है। अब मैंने सोचा चलो ठीक है, कोशिश करेंगे, बहुत अच्छी टॉक देंगे। मैं गया उस ऑडिटोरियम के अंदर। उस ऑडिटोरियम में 500 लोग थे।
एक हज़ार आंखें मेरे को एकदम से दो टूक देख रही थी। जैसे जैसे मैं स्टेज के ऊपर जा रहा था, मैं जो मेरा दिल था बहुत तेज धक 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 करने लग गया था। मुझे अंदर से फीलिंग आने लग गई थी कि राहुल यार आज तू अच्छा नहीं कर पाएगा। जैसे ही मैं स्टेज पे गया, मेरे लिटरली पैर कांप रहे थे। मुझे लग रहा था कि यार कैसे होगा, कैसे होगा। मैंने तैयारी तो बहुत करी थी, लेकिन जो आपका मन है, जो आपका दिमाग है, वो आपको रोकता है, कैसे करोगे, कैसे कर पाओगे। और आप यकीन मानो, उस पांच मिनट की टॉक में मैं बारह बार अटका था। मैं अटकता था, मैं नीचे देखना शुरू कर देता था, मैं एकदम से ऊपर देखता था, मैं देखता था सामने एक बहुत सुंदर सी जज बैठी है, वो ऐसे गर्दन हिलाती थी और मैं अपनी टॉक कंटिन्यू करता था। पाँच मिनट की टॉक जो कि मुझे ऐसा लगा शायद कभी ख़त्म ही नहीं होगी। जैसी वो टॉक ख़त्म हुई, मैं स्टेज से नीचे उतरता हूँ। मुझे पता है जीतना वीतना तो है नहीं, मैं वहाँ से सीधा घर चला जाता हूँ, घर का दरवाज़ा खोलता हूँ, अपने रूम में जाता हूँ and I cry like anything. उस दिन मेरी आंखों में बहुत ज़्यादा आंसू थे, क्योंकि मुझे पता था मैंने अपने क्लास टीचर को पुट डाउन करा है, अपने स्कूल की जो भी मेरे से उम्मीदें थी उनको हटाया है, और अपनी उम्मीदों पे भी मैं बिल्कुल खरा नहीं उतरा था। और उस दिन मुझे ये लगा था कि राहुल तू कभी अंग्रेजी में बात कर ही नहीं सकता, तेरे लिए ऐसा कभी हो ही नहीं पाएगा कि तू कॉन्फिडेंटली अंग्रेजी में बात करेगा। लेकिन ऐसा होता है ना, जिस चीज से हम सबसे ज्यादा डरते हैं वही चीज हमारे सामने दोबारा आ जाती है। मेरे English टीचर ने क्या करा, अगले कॉन्टेस्ट में दोबारा मेरा नाम डाल दिया मुझसे बिना पूछे। मैंने बोला सर कहां फंसा दिया आपने, कैसे होगा? उन्होंने मुझे बोला राहुल एक काम करो, आज के बाद कभी भी कुछ भी हो, मॉर्निंग असेंबली हो, क्लास प्रेजेंटेशन हो, आप जाओ English में बोलो, बार बार बोलो, Practice करते चले जाओ, और मुझे पूरा यकीन है कि आप अच्छा करोगे। उनकी बात मैंने अपने मन में ठान ली, दोबारा से कॉन्टेस्ट में गया। मैं जीत तो नहीं पाया उस कॉन्टेस्ट को, लेकिन मैंने पांच मिनट पूरे बोले। एंड मैं आपको यकीन दिलाता हूं, आज तक मैं कितनी भी जगह गया हूं, कितने भी कॉन्टेस्ट जीता हूं, वो दिन आज तक का मेरी जिंदगी का सबसे अच्छा दिन था, क्योंकि उस दिन मैं खुद से जीता था, और खुद से जीतना बहुत ज्यादा जरूरी है। और मुझे एक चीज समझ में आई थी उस दिन, वो ये कि कभी भी अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी आती है, आप हाथ उठाओ और बोलो yes I will do it. और वही प्रिंसिपल, वही फंडा मैंने आज तक बार-बार फॉलो करा है, और उसी की वजह से जो भी सफलता मिली है उसका एकमात्र कारण है बार-बार हाथ उठाना और यस बोलना। और मेरे दोस्तों, आज मैं वही English टीचर आपकी जिंदगी में बनना चाहता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि आपको भी आपकी जिंदगी में वो बदलाव लेकर आना है। आज मैं जो चीजें मुझे मेरे English टीचर ने बताई थी वही सब कुछ आपको बताना चाहता हूं, सो that आपकी जिंदगी में भी वही बदलाव आए। जो सबसे बड़ी समस्या है वो ये कि हम लोग ये समझते हैं कि English एक कोर्स है। English एक कोर्स नहीं है, वो एक भाषा है, वो एक Language है। आप लोगों ने हिंदी कैसे सीखी है? हम क्या करते हैं, हम रोज हिंदी सुनते हैं, रोज हिंदी का अध्ययन करते हैं, हमारे अंदर हम हिंदी को इंटरनलाइज करके ले जा लेते हैं, और वही कारण है कि हम हिंदी को बहुत आसानी से बोल पाते हैं। यही चीज मुझे मेरे English टीचर ने बोली, राहुल ये एक Language है, आप इसको अपने अंदर इंटरनलाइज कर दो, रोज बात करो अंग्रेजी में, अलग-अलग समय पे बात करो, तेज आवाज में बात करो, और ऐसे बात करो कि आप इसको इंटरनलाइज कर लो और ये भाषा आपके जैसे आपके अंदर एकदम बन जाए। जो दूसरी चीज मुझे उन्होंने सिखाई थी, जो मैंने बार-बार अध्ययन करा है, वो ये, जो भी आपकी नेटिव Language है वो हिंदी हो, तमिल हो, तेलुगु हो, मराठी हो, आप जितने शब्द एक मिनट में उस भाषा में बोलते हो उतने ही शब्द आपको अंग्रेजी में भी बोलने हैं। जिस दिन आप इन दोनों को बराबर करके ले जाओगे, आप अपने आप ही अच्छा बोलना शुरू कर दोगे। मैं क्या करता हूं, मैं लिखता हूं हिंदी में मैं एक मिनट में कितने शब्द बोल पा रहा हूं, and at the same time मैं English में भी उसको ट्रांसलेट करता हूं और मैं ये Practice करता हूं कि जितने शब्द मैं हिंदी में बोल रहा हूं क्या उतने ही शब्द मैं English में भी बोल पा रहा हूं। That is the right way आप अंग्रेजी कैसे बोल सकते हो। ये एक बहुत बड़ा बदलाव था जो कि मेरी लाइफ में आया। जो दूसरा काम मैंने बहुत अच्छा करा था वो ये, मैंने एक पार्टनर चुन लिया था बचपन में। आप सोचो, आप एक मिडिल क्लास परिवार में हो, आप क्रिकेट खेलने जा रहे हो, बाकी सारे के सारे लोग वहां पे हिंदी में बात कर रहे हैं, हम दोनों अंग्रेजी में लगे हुए हैं, let's run, let's take two runs. अब सारे लोग हम पे हंसते थे, मजाक बनाते थे, लेकिन हमको यह पता था कि अगर आज मजाक बनाने की वजह से हम रुक गए तो हम जिंदगी में रुक जाएंगे। कभी भी डरो मत आपका मजाक बने। जो मेरा दोस्त है आज वो कनाडा में जॉब करता है और मैं आज आपके सामने खड़ा हूं सिर्फ इसलिए क्योंकि उस समय हमें डर नहीं लगा कि मजाक बनता है तो बनने दो। मजाक बनने के डर से अगर आप रुक गए तो कैसे जिंदगी में आगे बढ़ पाओगे, है कि नहीं? सोचो। आपको एक बात समझना बहुत जरूरी है, किसी भी समस्या को हटाने के लिए उसका वाई समझना बहुत जरूरी है। मेरे लिए जो एक बहुत बुरा अनुभव हुआ था उसको मैंने मेरा वाई बना लिया था कि राहुल आपको करना है, कोई करे या ना करे तुझको तो करके दिखाना ही है। आपको भी यह समझना है कि आपका कौन सा बुरा अनुभव है या आपका वाई क्या है जिसकी वजह से कि आप अंग्रेजी में बात करोगे। एक बार अपनी आंखें बंद करो और ध्यान से सोचो कि आपका वाई क्या है, क्योंकि जिस दिन आपका वाई क्लियर हो जाएगा आप अपने आप ही काम करना स्टार्ट कर दोगे। लिखो कमेंट सेक्शन में, सबको बताओ कि मुझे इसलिए करना है, तब आपके पास वो सफलता आएगी। आज तक आपने कई बार अंग्रेजी बोलने का प्रयास करा होगा, तैयारी करी होगी, शायद कोचिंग भी ली होगी, लेकिन इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि पता ही नहीं था कि आखिर करना क्यों है। जब तक अंदर से वो आग नहीं आती है, जब तक मेरे अंदर से वो आग नहीं आई थी, आप सोचो मैं तो पांचवी या छठी क्लास से Practice कर रहा था ना, लेकिन जब तक क्लास बारहवीं में मेरे संग वो बुरा इंसिडेंट नहीं हुआ तब तक मैं आगे बढ़ ही नहीं पा रहा था। तो वो बुरा इंसिडेंट या कोई भी एक चीज जो कि आज आपको रोकती है, सोचो, अपना वाई बनाओ और आगे बढ़ो। आज मैं आपको वो पांच स्टेप्स बताऊंगा जो कि मैं रोज फॉलो करता हूं मेरी जिंदगी में मेरी अंग्रेजी को सुधारने के लिए, और यही काम करके आज मैं जो भी कर पाया हूं इसी की बदौलत है। सबसे पहली चीज तो ये, जो भी मुझे रोज शब्द दिखते हैं मेरे आसपास, जो भी चीज मुझे दिखती है उसको मैं सिर्फ अंग्रेजी में सोचता हूं। अगर मुझे सड़क दिखती है तो मैं उसको रोड बोलता हूं, अगर मुझे पानी दिखता है तो मैं उसको वाटर बोलता हूं, अगर मुझे पेड़ दिखता है तो मैं उसको ट्री बोलता हूं। तो अपने आप ही मेरा दिमाग अंग्रेजी में सोचना शुरू कर देता है, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या यह है कि हम सोचते तो हिंदी में है और हमें बात करनी है अंग्रेजी में, तो यह अनुवाद हमारा दिमाग कर ही नहीं पाता। जो मैं दूसरा काम करता हूं वो ये, जो भी चीज मेरे संग रोज मेरी लाइफ में होती है, मेरे वर्क से रिलेटेड, मेरे काम से रिलेटेड, उसको मैं अंग्रेजी में सोचना शुरू कर देता हूं। फॉर एग्जाम्पल, मैं ऑफिस रोज सुबह नौ बजे जाता हूं। I go to my office every day at nine P M. मैं ऑफिस से शाम को छह बजे वापस आता हूं। I come back from my office at six P M. तो इस चीज को भी मैं अंग्रेजी में सोचना स्टार्ट कर देता हूं। यह हमारा दूसरा स्टेप था। तीसरे स्टेप में हम क्या करते हैं कि मेरी लाइफ में जो रोज नई चीजें घटित होती हैं, जो अलग-अलग चीजें होती हैं, उसको भी मैं अंग्रेजी में सोचता हूं। उदाहरण के तौर पे आज मैं josh talk देने आया हूं। I have come here to deliver my josh talk today.
ये एक नई चीज थी, इसको भी मैंने English में सोचना शुरू करा। अब आपके वर्ड्स कवर हो गए, सेंटेंसेस भी कवर हो गए। अब समस्या ये आती है कि इसको आगे कैसे लेके जाएं। जो भी चीज आप सोच रहे हो उसको कागज पे लिखो। मैं रोज उसको कागज में लिखता हूं, रोज Practice करता हूं। और एक चीज का मैं बहुत ध्यान देता हूं, वो ये कि मेरी ग्रामर सही है कि नहीं। ग्रामर चेक करने के लिए मैं एक टूल है जिसका नाम है Grammarly, free of cost tool है, आप भी यूज कर सकते हो। मैं उसका एग्जाम्पल लेता हूं, उसको यूज करता हूं और अपना पूरा पैराग्राफ उसके थ्रू लिख देता हूं। अब जब भी मैं Practice करता हूं, आप देखो मेरे वर्ड्स भी हो गए, मेरे सेंटेंसेस भी हो गए, मेरी रोजमर्रा की जिंदगी भी हो गई और मेरी ग्रामर भी ठीक हो गई। और उसको मैं बहुत तेज आवाज में दिल खोल के बोलता हूं। ऐसी हिंदी भी बोलते हैं ना, दिल खोल के जब मैं बोलता हूं तो ऑटोमेटिकली वो मैं इंटरनलाइज कर लेता हूं, मेरी बॉडी में आ जाता है, मेरे माइंड में आ जाता है और ये चीज अपने आप ही आपके पास नेचुरली आने लग जाती है। जो चीज शुरू में मैंने बोला था, हर कोई बोलता है कि यार आपके पास ये नेचुरली आता है, नहीं, कि ये जो रोज Practice मैं करता हूं उसकी बदौलत ही मेरे पास आ पाता है। एक और समस्या जो आती है वो ये कि रोज अगर मेरे को अलग-अलग टॉपिक्स पे बोलना है तो मैं वो कैसे करूं। उसका भी मैंने एक एग्जाम्पल निकाला। वो मैंने ये करा कि रोज मैं एक नया टॉपिक लेता हूं और जो मेरा ग्रुप है लर्न पब्लिक स्पीकिंग, मैं वहां पे भी लोगों को देता हूं, सो that मैं भी रोज Practice करूं अलग-अलग शब्दों पे, अलग-अलग कोटेशंस में, पूरी तेज आवाज में Practice करके रोज सोशल मीडिया पे वीडियोस डालता हूं, क्योंकि उन वीडियोस की वजह से कॉन्फिडेंस अपने आप ही बढ़ता चला जाता है और आप अपनी लाइफ में तरक्की करते चले जाते हो। जो मैं करता हूं रोज, वही चीज मैं आपको भी बताना चाहता हूं। रोज मैं एक नया शब्द लेता हूं या एक नया ईडियम लेता हूं और रोज उसको Practice करता हूं। अब उससे क्या होता है, रोज मैं एक नया शब्द भी सीख जाता हूं, नया ईडियम भी सीख जाता हूं और मेरा कॉन्फिडेंस अपने आप ही बढ़ता चला जाता है। और यही काम जितने भी मेरे ग्रुप के मेंबर्स हैं मैं सबके लिए करता हूं, सो that वो लोग भी रोज नए शब्द सीखें, नए सेंटेंसेस सीखें और अपने आप ही आगे बढ़ते चले जाएं। एक बात ध्यान से समझिए, मुझे हिंदी भाषा से बहुत ज्यादा लगाव है। ये हमारी मातृभाषा है, ये हमारे दिल में बसती है। मुझे पता है कि मुझे इससे कितना प्यार है, लेकिन मुझे ये भी पता था कि राहुल जब तक तू अंग्रेजी के ऊपर मास्टरी नहीं कर लेगा तू आगे नहीं बढ़ पाएगा। मुझे भले ही नौकरी करनी होती या बिजनेस करना होता या कहीं आगे जाना होता, मुझे मेरी अंग्रेजी के ऊपर काम करना बहुत जरूरी था, क्योंकि ये कॉर्पोरेट Language है, ये एक ग्लोबल Language है। और ये सवाल ये भी है, अगर सच में हमें हमारे देश से इतना प्यार है, हमारी Language से इतना प्यार है, तो क्यों ना हमारी जितनी भी नॉलेज है उसको हम बाहर लेके जाएं, देश विदेश में लेके जाएं। वो करने के लिए भी हमको अंग्रेजी सीखना और उसको पूरी तरीके से ढाल लेना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। और यही कारण है कि अपने आप ही जब आप इसको इंटरनलाइज कर लोगे, आपके पास ग्रोथ आने लग जाएगी और आपके पास सक्सेस आनी ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी। एक चीज जो कि हमेशा से मुझे रोकती थी आगे बढ़ने से, वो ये था कि मेरे मन में ये बात घर कर गई थी कि मैं एक बहुत ज्यादा शाय इंसान हूं, मैं कभी भी नहीं कर सकता हूं English में बात। और उसका बहुत बड़ा कारण यह था कि मेरे परिवार वाले मुझे हमेशा ये बोलते थे कि यार राहुल तू बहुत शाय है, तुझे अपनी शाइनेस से उबरना है।
शायद ऐसा कुछ आपके साथ भी होता होगा। यही चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, आप बिल्कुल भी शाय नहीं हो। अगर आप शाय होते तो बचपन में रोके आप कभी भी चॉकलेट नहीं मांगते, खाने के लिए चीजों के लिए कभी भी बात नहीं करते। वो एक चीज है जो कि आपके मन में डाल दी गई है, और जो आपका माइंड है, जब तक आप उसे ट्रेन नहीं करोगे, जैसे मैंने खुद के माइंड को ट्रेन करा, आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाओगे। अगर आज आपका नॉलेज लेवल ये है, अगर मेरा नॉलेज लेवल मैं यहीं रहने देता तो मेरी ग्रोथ भी यहीं पे आके रुक जाती, राइट? अगर मेरे को मेरी ग्रोथ को आगे लेके जाना है तो मुझे मेरे नॉलेज को भी बढ़ाना है। ये चीज मुझे समझ में आ गया था। इसीलिए अपनी नॉलेज को बदलने के लिए, अपनी ग्रोथ को बदलने के लिए मैं बार-बार अलग-अलग इवेंट्स में जाता हूं, अलग-अलग जानकारी लेता हूं और उस जानकारी से अपना लेवल बढ़ाता चला जाता हूं, सो that जो मेरी नॉलेज के साथ मेरी ग्रोथ है वो भी बढ़ती चली जाए। यही काम हम सबको करना है। आप अपनी नॉलेज के ऊपर इन्वेस्ट करो, लर्निंग के ऊपर इन्वेस्ट करो, क्योंकि लर्निंग से आपके पास स्ट्रैटेजीज आती हैं, स्ट्रैटेजीज से आप Practice करते हो और उसी की बदौलत जो भी नाम, पैसा, शोहरत हमारे पास आ पाया है, वो सारी चीजें आपके पास आ पाएंगी। मैं एक ही जीता जागता एग्जाम्पल हूं आपके सामने। आपके पास रिसोर्सेज ना हो, आपके पास लोग ना हो, आपके पास सपोर्ट ना हो, आपके पास अगर डेडिकेशन होगा और अगर आप आपका हाथ उठा के बोलोगे कि हां मुझे ये करना है, तो यकीनन आपके पास वो सफलता आएगी और वो ग्रोथ 100% आके ही रहेगी। आप एक चीज सोच के देखो, हर एक परिवार में कोई भी एक ऐसा इंसान होता है जिसके नाम पे कि पूरे परिवार को जाना जाता है, जिसकी बदौलत की हर किसी को पहचाना जाता है। मैंने ये चीज ठान ली थी कि मेरे परिवार को सिर्फ और सिर्फ मेरी वजह से ठाना जाएगा, मेरी वजह से जाना जाएगा। और यह मुझे पता था कि इसको करने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत तो करनी पड़ेगी। एक जब जानवर भी इस दुनिया में आता है, वो भी यहां पे कुछ ना कुछ करके अपनी जिंदगी तो काट ले जाता है। हमें एक एवरेज जिंदगी नहीं जीनी थी, उसको बदलना था। और यही चीज मैं आपके लिए भी चाहता हूं। आज आप खुद से पूछो यह सवाल कि क्या आप अपने परिवार को वो जिंदगी दे पा रहे हो जो कि उन्हें चाहिए? क्या आप अपने परिवार के लिए वो सब कुछ कर पा रहे हो? और अगर उसका कारण यह है कि आप अंग्रेजी में बात नहीं कर पाते हो बहुत सारे सालों से प्रयास करने के बाद भी, तो आज आप उसको बदल डालो और वो इंसान बनो आपके परिवार में जो कि सब कुछ बदल देगा और आपके परिवार को सिर्फ आप ही की वजह से जाना जाएगा। क्योंकि ये चीज मैंने तो खुद को बोल दिया था कि कोई करे या ना करे, मैं तो करके दिखाऊंगा। और यही चीज आज आपको भी करनी है, ठान लेना है कि कोई करे या ना करे, मैं तो करके दिखाऊंगा। शुक्रिया।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।